Hello friends, competition community में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए स्टार्ट करते हैं हम न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी इन इंडिया को, भारत में परमाणु प्रौद्योगिकी का विकास या नाभिकीय प्रौद्योगिकी का विकास भी कह सकते हैं। दोस्तों, इसके पूर्व की क्लास में हमने कुछ बेसिक पढ़ा था, जिसमें कि हमने नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन और परमाणु रिएक्टर के कुछ कुछ हम कंपोनेंट्स को हम समझे थे। आज की जो क्लास है हम समझेंगे कि भारत में न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट कैसे हुआ और यहाँ पे हमको कुछ महत्वपूर्ण बातों को समझना होगा। सबसे पहले इसको हम तीन प्रमुख बिंदुओं के साथ कवर करने वाले हैं। पहला हम देखेंगे कि यहाँ पे भारत में, भारत में जो है इसकी नींव कैसे पड़ी और उसके बाद नींव के बाद इसका विकास किस प्रकार होता गया। ठीक, ये पहला हमारा रहेगा। उसके बाद देखते हैं कि हम परमाणु हथियार के तौर पे, यानी कि हम न्यूक्लियर स्टेट या न्यूक्लियर कंट्री कब बने, तो परमाणु हथियार में हमारी आत्मनिर्भरता को देखेंगे। परमाणु हथियार में हमारी जो है निर्भरता जो है हम उसको देखेंगे। तीसरा हम देखेंगे कि ये जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है उसमें जो है हम देखते हैं कि भारत में, भारत में आप यहाँ पे समझेंगे कि किस प्रकार अलग-अलग न्यूक्लियर पावर स्टेशन हैं, परमाणु ऊर्जा संयंत्र हैं। तो परमाणु ऊर्जा संयंत्र, ठीक, तो इन तीनों चीज़ों को आज हम कवर करने वाले हैं। तो पहला हम थोड़ा डेवलपमेंट पार्ट देखते हैं, दूसरा में हम देखते हैं कि परमाणु हथियार में हम किस प्रकार निर्भर हुए, आत्मनिर्भर हुए, और तीसरा में देखेंगे हम कि वर्तमान में भारत में जो परमाणु संयंत्र हैं तो वो किस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं और हम क्या आगे भविष्य में अपना फोरकास्ट या ऊर्जा लक्ष्य रखे हुए हैं। ठीक है, तो इन्हीं तीन ही बिंदुओं को हम डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। तो इसके पूर्व आप पिछली क्लास का थोड़ा सा मैं आपको रिकॉल कराना चाहूँगा कि पिछली क्लास में हमने न्यूक्लियर रिएक्टर को, ये स्ट्रक्चर को देखा था। अब यहाँ पे कुछ बातें जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए मैं इसको रिपीट करना चाहूँगा। सबसे पहले हमने क्या देखा था कि आप देखते हैं कि ये जो चेम्बर है यहाँ पे क्या होता है, कोई ऐसा क्या होता है, ईंधन होता है, और वो ईंधन कौन सा होगा, रेडियो एक्टिव एलिमेंट होगा। वो क्या होगा, रेडियो एक्टिव एलिमेंट होगा, लाइक यूरेनियम, थोरियम, प्लूटोनियम, है ना, ये सब चीज़ें होंगी। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, रेडियो एक्टिव एलिमेंट को क्या करते हैं, ईंधन के तौर पे डालते हैं, और उसका क्या होता है, फाइनली जब विखंडन होता है, बेसिकली जो न्यूक्लियर रिएक्टर वो किस पे आधारित होते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन पे, नाभिकीय विखंडन पर आधारित होते हैं। तो ये जो विखंडन होगा यहाँ पे, उसके कारण बहुत मैसिव एनर्जी निकलती है, बहुत भारी मात्रा में एनर्जी निकलती है। और मैंने आपको ये भी बताया था कि न्यूक्लियर फ्यूजन की तुलना में न्यूक्लियर फ्यूजन में, नाभिकीय विखंडन की तुलना में नाभिकीय संलयन में ज़्यादा ऊर्जा निकलती है, ये मैंने बताया था।
तो ये बातें आप रिपीट करते हैं कि ईंधन के तौर पे हम यहाँ पे क्या डाले, सपोज यूरेनियम 235 डाले, हो सकता है यूरेनियम 238 भी हो, ठीक है। अभी जो हमारे पास टेक्नोलॉजी आ चुकी है, हम थोरियम भी उसमें डाल सकते हैं, ठीक है। बट ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो न्यूक्लियर रिएक्टर का एक बेसिक स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर जो है वेरी भी करता है क्योंकि आप कौन सी टेक्नोलॉजी उसमें प्रयोग कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए कि सबसे पहले हम इन बेसिक्स को फिर से समझते हैं, फिर उसका डेवलपमेंट पार्ट को समझेंगे, तब आपको ज़्यादा चीज़ें ज़्यादा बेहतर से समझ आएगी। तो ईंधन के तौर पे हमने क्या डाल दिया यहाँ पे, रेडियो एक्टिव एलिमेंट, ठीक। अब हमने क्या किया, यहाँ पे जब न्यूक्लियर फिजन होना चालू होगा, नाभिकीय विखंडन होना चालू होगा, तो क्या करेंगे हम, न्यूट्रॉन की बमबारी करेंगे। किस पे, इसी रेडियो एक्टिव एलिमेंट पे। तो न्यूट्रॉन की बमबारी करेंगे, तो जब न्यूट्रॉन इसमें बॉम्बिंग होगा तो उसके बाद क्या करेंगे, वो श्रृंखला अभिक्रिया चालू हो जाएगी और प्रत्येक चरण में तीन न्यूट्रॉन निकलते चलेंगे। वो तीन न्यूट्रॉन घूम फिर के फिर से इसी ईंधन पे बमबारी होगा और फिर से वो तीन न्यूट्रॉन निकलेंगे। यानी कि एक श्रृंखलाबद्ध रूप से, चेन रूप से लगातार हर चरण में न्यूट्रॉन निकलते चलेंगे और प्रत्येक चरण में फिर बमबारी होती चलेगी और इस प्रकार अनवरत एनर्जी या बहुत भारी मात्रा में एनर्जी निकलते रहेगी, ठीक है। अब इसमें दो तीन बातें हमने समझा था। एक हमने समझा था कि यहाँ पे मंदक कौन है, मंदक कौन है, और दूसरा शीतलक क्या है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसलिए मैं इसको रिपीट कर रहा हूँ। मंदक मतलब यदि आपको उस न्यूट्रॉन के बमबारी होने के बाद जो रिएक्शन हो रहा है, तीन न्यूट्रॉन निकल रहे हैं, उसको यदि आपको स्लो करना है, उसकी गति को स्लो करना है, मंद करनी है, तो मॉडरेटर के तौर पे क्या हो जाएगा, मॉडरेटर के तौर पे क्या हो जाता है, क्या क्या प्रयोग किया जाता है। एक तो प्रयोग किया जाता है भारी जल, भारी जल प्रयोग किया जाता है, और दूसरा हम देखते हैं ग्रेफाइट, ग्रेफाइट की छड़ें भी आप उसमें डाल दो तो ये क्या है, इसके कारण क्या होता है, अभिक्रिया स्लो होती है, तो ये भारी जल है। शीतलक के तौर पे हम भी प्रयोग करेंगे। शीतलक क्या है, देखिए शीतलक जब इस चेंबर में, ये क्या है आपका, देखते हैं ये चेंबर है, ठीक है, ये चेंबर में आप देखते हैं कि कुछ ऐसी चीजें भी होती हैं जो अभिक्रिया में बहुत भारी मात्रा में क्या करती हैं, ऊष्मा निकलती है, हीट प्रोड्यूस होती है। उस हीट को यदि आपको क्या करना है, थोड़ा सा कूल करना है, ठंडा करना है, ताकि इस हीट के कारण जो है ये दीवार बस्ट मत हो, दूसरा उस ऊष्मा का क्षय मत हो जाए दूसरी तरफ। तो इसके लिए आप क्या करते हैं, यहाँ पे आप डालते हैं शीतलक, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे मंदक यहाँ पे हमने देखा था, ये मंदक की छड़ी है, यहाँ पे मंदक को ये रिप्रेजेंट करता है, यहाँ पे ये देखिए। और उसके अलावा जो नियंत्रक छड़ें हैं, ठीक है, सॉरी, उसके अलावा जो शीतलक होता है, ये जो शीतलक है यहाँ पे देख रहे हैं, जो कूलेंट का काम करता है। तो ये कूलेंट क्या आएगा, तो ये कूलेंट के तौर पे हम क्या प्रयोग करते हैं, कूलेंट के तौर पे हम फिर से क्या करते हैं, भारी जल, भारी जल या हैवी वाटर। भारी जल का फॉर्मूला आप सभी को पता होगा, डी टू ओ, ठीक है, ये भारी जल का फॉर्मूला है। भारी जल और लिक्विड नाइट्रोजन, द्रव, सॉरी द्रव सोडियम, सोडियम बेसिकली ठोस अवस्था में रहता है, तो यहाँ क्या है, लिक्विड सोडियम का प्रयोग करेंगे। तो ये शीतलक के तौर पे जो यहाँ पे हीट को थोड़ा कूल करेगा, तो वो क्या है, भारी जल या लिक्विड सोडियम। आप सभी को इतनी बातें क्लियर हो गई। अब तीसरी बात देखिए, यहाँ पे क्या है, कंट्रोल रॉड्स, वन टू थ्री, तीन रॉड्स हैं। तो यहाँ पे क्या है, ये क्या नियंत्रक छड़ें। तो अगला जो कंपोनेंट क्या था, नियंत्रक छड़ें, नियंत्रक छड़ें। तो ये क्या हो जाएगा, देखिए ये होगा आपका दो महत्वपूर्ण चीज प्रयोग किया जाता है, एक कैडमियम और दूसरा बोरान। कैडमियम और बोरान की छड़ें जो हैं ये नियंत्रक छड़ों के तौर पे काम आती हैं, जो अभिक्रिया को थोड़ा सा कंट्रोल करती हैं। पहला यहाँ पे ये स्लो किया था, जिसे हम मॉडरेटर या मंदक कहें, दूसरा कूलेंट कहें जिसे शीतलक, जो अभिक्रिया में उत्पन्न होने वाली जो ऊष्मा की मात्रा को कूल करता है, ठंडा करता है। और तीसरा जो है नियंत्रक छड़े हैं, जो अभिक्रिया जब हो रही है तो उसकी गति को क्या कर देता है, स्लो कर देता है। यानी कि आप देखते हैं यहाँ पे नियंत्रण करता है अभिक्रिया को, ठीक है, ये समझ गए। तो ये एग्जाम में निश्चित तौर पे पूछे जाते हैं, मंदक क्या है, शीतलक क्या है, नियंत्रक छड़ें क्या है। और आपको यदि आपको ये साथ दे दिया गया कैडमियम, बोरान, ग्रेफाइट और आ, ये जो है द्रव जो है सोडियम दे दिया गया, तो आप जनरली कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा मंदक है, कौन सा नियंत्रक है। तो चूंकि ये प्रीलिम्स अप्रोच है, इसलिए हम इस बात को समझते हैं कि किस प्रकार ये चीज़ें आपके लिए यूजफुल हो सकती हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो ये जो चेम्बर बना है, ये जो चेम्बर है इसकी भी अपनी विशेषता है। ये तो या तो कंक्रीट की बनी होगी या स्टील की बनी होती है, ठीक है। तो ये इस प्रकार देखते हैं कि यहाँ मैसिव एनर्जी निकलती है, बहुत भारी मात्रा में निकलती निकलती है, गर्म भाप जाता है और गर्म भाप के बाद जो है वो टरबाइन जो है घूमने लगता है और फाइनली जो है घूमने के बाद जो है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है और वापस वो इस तरफ आके ठंडा हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार यहाँ पे ये समझ रहे हैं कि इस इस स्ट्रक्चर में जो महत्वपूर्ण पार्ट है, जो ऑलवेज पूछे जाते हैं, कभी इसका रिएक्शन किस प्रकार होता है नहीं पूछेगा। नाभिकीय विखंडन पर आधारित है तो बेसिकली विखंडन ही इसका बेसिक मेथड है, बट यहाँ पे जो पूछा जाता है वो ये सभी बातें पूछी जाती हैं। आप सभी को क्लियर हो गया, हम आगे बढ़ते हैं। अब यदि देखते हैं कि हम यहाँ पे अलग-अलग प्रकार की जब टेक्नोलॉजी हम प्रयोग कर किए तो अलग-अलग प्रकार की टेक्नोलॉजी है, तो हम पहला क्या है, बॉइलिंग वाटर रिएक्टर देखे थे, ठीक है। उसके बाद क्या था, हम देखते हैं प्रेशराइज वाटर रिएक्टर देखते हैं। उसके बाद क्या देखते हैं हम, प्रेशराइज हैवी वाटर रिएक्टर देखते हैं, और उसके बाद एडवांस हैवी वाटर रिएक्टर देखते हैं। तो ये हमने समझा था। और इस बीच हमने ब्रीडर रिएक्टर को भी देखा था। ब्रीडर रिएक्टर को फिर से यहाँ पे समझिए, क्योंकि ये सभी बातों को जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब इसका डेवलपमेंट पार्ट देखेंगे, विकास के क्रम देखेंगे, तो इसी का ही तो विकास हुआ एक्चुअल में। तो वो बातें दोबारा इसलिए यहाँ पे समझ रहे हैं हम। तो बॉइलिंग वाटर रिएक्टर में हमने क्या देखा था, यूरेनियम 235 प्रयोग कर रहे थे और भारी जल को किस, जो है सॉरी सामान्य जल को किस रूप में प्रयोग कर रहे थे, मंदक और शीतलक के तौर पे। तो ये क्या था, हम देखते हैं कि जो जल था, सामान्य जल कह सकते हैं, सामान्य जल या फिर कहना चाहिए बॉइलिंग वाटर, है ना। सामान्य जल को हम क्या कर देते हैं, बॉईल कर देते हैं। तो इसे क्या हुआ, ये क्या हो गया, बॉइलिंग वाटर। तो बॉइलिंग वाटर हम क्या है, मंदक और शीतलक के तौर पे प्रयोग कर रहे थे। ईंधन के तौर पे क्या प्रयोग कर रहे थे आप, यूरेनियम 235। समझ गए। अब यहाँ पे दूसरे क्रम में क्या था, इसमें भी हम मंदक और शीतलक के तौर पे, मॉडरेटर एंड कूलेंट के तौर पे हम क्या प्रयोग कर रहे थे, हम इसी वाटर को ही प्रयोग कर रहे थे, बट यहाँ पे हम अत्यधिक दाब, बहुत भारी मात्रा में दाब जनरेट करके क्या कर रहे थे, जो वाटर को यदि आप गर्म करेंगे तो वो क्या बन जाएगा, वेपर बन जाएगा, वाष्प बन जाएगा यदि आप गर्म करते हैं तो। बट इस केस में क्या था, चूंकि इसका दाब बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं तो ये वाष्प हुए बिना क्या कर देगा, सीधा 320 डिग्री सेल्सियस के वाटर में ही वो कन्वर्ट हो जाएगा। यानी कि ऐसा पानी जो जल वाष्प के तौर पे, आई रिपीट, ऐसा पानी जो गर्म करने पर वाष्प न बदल के काफी उच्च ऊष्मा वाली जल में परिवर्तित हो जाता है, तो वो प्रेशराइज वाटर रिएक्टर में ये टेक्नोलॉजी थी। ये समझ गए। तो इसमें वापस से वही चीजें थी, यूरेनियम वगैरह प्रयोग कर रहे थे। अब यहाँ पे देखिए थर्ड जो कैटेगरी आई, इसमें क्या था, प्रेशराइज हैवी वाटर रिएक्टर था, ठीक है, दाबित भारी जल रिएक्टर। तो यहाँ पे एक बात समझिए, यहाँ पे अब क्या प्रयोग किया जा रहा है, भारी जल यानी कि डी टू ओ प्रयोग किया जा रहा है। ये बात समझ गए आप। तो प्रेशराइज हैवी वाटर रिएक्टर में अब हम क्या प्रयोग कर रहे हैं, मंदक के रूप में भारी जल को प्रयोग कर रहे हैं, मंदक एवं शीतलक दोनों, मॉडरेटर एंड कूलेंट के दोनों के तौर पे हम क्या प्रयोग कर रहे हैं, भारी जल को प्रयोग कर रहे हैं। समझ गए। अब यहाँ पे क्या था कि हम ऐसे ईंधन को प्रयोग कर रहे थे जो फिसाइल मटेरियल था, विखंडनीय पदार्थ था, जैसे कि यूरेनियम 235 और यूरेनियम 238, ठीक है। तो वो आपको पता है कि यूरेनियम 235 काफ़ी सूक्ष्म मात्रा में रहता है, 0.7%, फिर भी हम वो देखते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आपको पता है कि चेन रिएक्शन के लिए छोटी सी मात्रा भी आपके लिए बहुत यूजफुल होती है, क्योंकि वो चेन के रूप में काम करती है। तो यहाँ पे देखते हैं कि विखंडनीय पदार्थ या फिसाइल मटेरियल के रूप में यूरेनियम 235 और यूरेनियम 238 ईंधन के तौर पे प्रयोग किया गया, और मंदक और शीतलक के तौर पे आप भारी जल का प्रयोग किए। Is it clear? उसके बाद हम चलते हैं आगे की ओर, एडवांस हैवी वाटर रिएक्टर, ठीक है। थोड़ा इसको फिर से समझ लीजिए। प्रेशराइज हैवी वाटर रिएक्टर में याद करिए कि भारी जल तो है ही, मंदक और शीतलक के तौर पे, फिसाइल मटेरियल विखंडनीय पदार्थ के रूप में है, क्या है, यूरेनियम 235 और 38, ठीक है, यूरेनियम 235 और यूरेनियम 238। अब वहां पे हैवी वाटर तो है, बट यहाँ पे दबाव भी है, यानी दबाव यानी कि दाब के साथ अब इस प्रकार की चीजें इस टेक्नोलॉजी में प्रयोग किए थे। अब यहाँ पे जो अगला आता है एडवांस हैवी वाटर रिएक्टर, जो उन्नत भारी जल रिएक्टर था। एडवांस हैवी वाटर रिएक्टर में सबसे पहले आपको बता दूं, जो मंदक और शीतलक के तौर पे क्या प्रयोग किया जा रहा था, यहां पे देखिए, मान लो यहां पे देखते हैं शीतलक, ये क्या है शीतलक, और ये जो है मंदक। तो शीतलक के तौर पे हम क्या कर रहे थे, भारी जल को प्रयोग कर रहे थे, और यहाँ पे मंदक के तौर पर किसके प्रयोग कर रहे थे, अक्रिस्टलीय, अक्रिस्टलीय कार्बन को हम प्रयोग कर रहे थे, ठीक। अब चूंकि एडवांस हैवी वाटर रिएक्टर है तो इसमें हम क्या है, ये थोरियम बेस्ड टेक्नोलॉजी है। अब थोरियम भारत में यदि देखा जाए, थोरियम का कितना प्रतिशत भंडार है, लगभग लगभग देखते हैं कि भारत में विश्व के कुल भंडार का 25% थोरियम भारत में स्थित है। इसका मतलब यदि हम थोरियम बेस्ड कोई ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप कर लें तो आप क्या है, लाखों वाट जो है एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं। बट थोरियम बेस्ड टेक्नोलॉजी अभी ही अभी हम क्या हैं, सफल हुए हैं वर्ष 2014 के बाद से, अब उसकी ओर हम तेजी से कदम बढ़ा रहे हैं, ठीक है। इतनी बातें सभी क्लियर हो गई। तो थोरियम चूंकि हमारे पास भंडार ज़्यादा है, इसलिए हम थोरियम बेस्ड टेक्नोलॉजी का ही हम आगे ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप करने के लिए तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। जब हम बात करते हैं न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को भारत में, तो भारत में न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को जनक कौन है, डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। और उन्होंने ही ऑब्जर्व किया था कि भारत में चूंकि थोरियम का भंडार बहुत ज़्यादा है, तो क्यों ना हम थोरियम बेस्ड टेक्नोलॉजी डेवलप करें और इसके कारण जो है भारत जो है ऊर्जा के क्षेत्र में बहुत आत्मनिर्भर होगा।
तो यहाँ पे जब हम अभी विकास को अभी प्रारंभ में पढ़ेंगे तो जो वो जो वर्ष था वर्ष 1945 और वर्ष 1948, उस समय देखते हैं कि हमने ऊर्जा के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता को देखते हुए या भारत की ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए इसी थोरियम को हमने क्या किया था, हमने लक्ष्य निर्धारित किया हुआ था। और उस समय डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा ने स्टार्टिंग का जो उनकी टेक्नोलॉजी थी वो क्या थी, थोरियम बेस्ड ही थी, क्योंकि यूरेनियम हमारे पास बहुत ही कम है, यूरेनियम को हमको क्या करना पड़ता है, आयात करना पड़ता है। तो ये बातें सभी को क्लियर हुई। तो एडवांस हैवी वाटर रिएक्टर में ईंधन क्या हो जाएगा, थोरियम हो जाएगा। और इसके अलावा ईंधन में एमओएक्स का देखेंगे, mix oxide fuel. Mix oxide fuel जो है वो क्या है, मिक्स ऑक्साइड फ्यूल जो है जैसे थोरियम ऑक्साइड, थोरियम डाइऑक्साइड और क्या करेंगे प्लूटोनियम ऑक्साइड, प्लूटोनियम डाइऑक्साइड को इस प्रकार प्रयोग कर सकते हैं। और एमओएक्स ये हो गया, मिक्स ऑक्साइड है। इसका इसके अलावा थोरियम डाइऑक्साइड और यहाँ पे देखते हैं कि हम देखते हैं यूरेनियम डाइऑक्साइड और ये एमओएक्स के तौर पे प्रयोग हो रहा है। तो यहाँ पे ईंधन के तौर पे थोरियम भी प्रयोग हो रहा है, क्योंकि थोरियम को डायरेक्ट आप ईंधन के तौर पे नहीं प्रयोग कर सकते, उसे ब्रीडर रिएक्टर से आप गुजारो, फिर उसका विखंडन होगा, विखंडन होने के बाद इस प्रकार के दूसरे ऐसे उसके समस्थानिक यानी कि आइसोटोप्स या दूसरे ऐसे प्रकार के आ, रेडियो एक्टिव एलिमेंट के तौर पे वो कन्वर्ट होता है, देन आफ्टर वो थोरियम को आप प्रयोग करोगे। तो समझ गए। तो यहाँ पे ईंधन के तौर पे थोरियम प्रयोग हो रहा है एमओएक्स में, सभी में थोरियम है, और यहाँ पे उसका विखंडन हो रहा है, या तो प्लूटोनियम दो सौ उनचालीस में होगा या फिर देखते हैं यूरेनियम 235 में होगा। थोरियम का विखंडन करते हैं यानी कि वहां पे हम मिक्स ऑक्साइड फ्यूल का प्रयोग करेंगे। आप सभी को इतनी बातें क्लियर हो गई। अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं कि भारत में इसका विकास किस प्रकार हुआ। तो भारत में यदि हम देखते हैं कि नाभिकीय प्रौद्योगिकी का विकास, तो वो तीन चरणों में हुआ है। भारत में नाभिकीय प्रौद्योगिकी का विकास यदि हम देखते हैं तो वो क्या है, तीन चरणों में हुआ है। और यहाँ पे इस बातों को समझिए। तो यहाँ पे देखिए, पहला चरण क्या है, प्रथम चरण में क्या था, और दूसरा चरण क्या है, द्वितीय चरण क्या है, और फिर तृतीय चरण क्या है, है ना। द्वितीय चरण, यहाँ पे इस बातों को, इन बातों को समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये कंसेप्चुअल है और आपस में एक दूसरे से रिलेटेड है। ये द्वितीय चरण हो गया, फिर देखते हैं ये तृतीय चरण हो जाएगा, ठीक है, तृतीय चरण हो जाएगा। इन सभी बातों को आप केयरफुली समझिए। उसके पूर्व मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगा कि जो भारत में इसकी नींव कैसे पड़ी, तो जो नींव पड़ी उसको हम समझते हैं, फिर इन चरणों को आप ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं कि भारत में नाभिकीय प्रौद्योगिकी की नींव किस प्रकार पड़ी। तो ये समय था भारत में जब भारत आज़ाद हुआ और भारत की आज़ादी के बाद डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा जो एक रेनाउंड साइंटिस्ट हैं और उनको क्या कहा जाता है, भारत में नाभिकीय प्रौद्योगिकी या न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के जनक कहा जाता है। इन्होंने पंडित नेहरू से मिलकर ये चर्चा की कि भारत के दक्षिणी भागों में, दक्षिणी तटीय क्षेत्रों में मोनाजाइट के रेत मिलते हैं, यानी कि वहाँ पे आपको थोरियम के चांसेस हैं, थोरियम मिल सकता है। तो इस प्रकार हम यदि थोरियम को क्या करेंगे, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के तौर पे हम यदि प्रयोग करेंगे तो भारत अपनी ऊर्जा क्षेत्र की ज़रूरतों को पूरा कर सकता है और भारत ऊर्जा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बन सकता है। तो पंडित नेहरू ने सहमति दर्शाई और वर्ष 1948 है ना, ये समय था 10 अगस्त, 10 अगस्त 1948, ये डेट इंपॉर्टेंट है। इस दिन को क्या है, किसकी घोषणा हुई, फाइनली स्थापना हुई, ये स्थापना हुई परमाणु ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा क्या है, विभाग होगा या आयोग, आयोग होगा। इस समय क्या स्थापना हुई, परमाणु ऊर्जा आयोग। आयोग में जो बैठेंगे वो क्या होंगे, नीति निर्माता होंगे। तो कमीशन में जो बैठते हैं वो पॉलिसी मेकर्स होते हैं, और विभाग में जो बैठते हैं वो एक्चुअल में क्या होते हैं, वो एक्चुअल में वो साइंटिस्ट और बाकी लोग होंगे जो एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, पॉलिसी मेकर बैठेंगे और डिपार्टमेंट में क्या है, वो टेक्निकल पर्सन बैठेंगे जो उसको एग्जीक्यूट करेंगे। उसके पूर्व 1945 को सर दोराबजी टाटा के सहयोग से AEET बना था, है ना, एटॉमिक एनर्जी आ, का जो है एक संस्था बना था 1945 में। तो सर दोराबजी टाटा का भी योगदान है, ठीक है, भारत में नाभिकीय प्रौद्योगिकी स्टार्टिंग जो नींव रखने में, ठीक है। तो ये 1948 में इसकी स्थापना हुई। देन आफ्टर 50 के दशक में, यही वो दशक था जब डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा ने ये ट्राइलेटरल जो डेवलपमेंट पार्ट है, त्रिस्तरीय जो विकास का कार्यक्रम था, इसका प्रारंभिक चरण कौन सा था, यही 1950 का दशक, 1950 का दशक, यहीं पे वो कार्यक्रम चालू हुआ, समझ गए। और वर्ष उन्नीस सौ चौवन को तीन अगस्त, तीन अगस्त उन्नीस सौ चौवन को क्या स्थापना हुई, परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना हुई, परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना हुई फाइनली, ठीक। और आपको बता दूं दोस्तों, यहां पे एक काफी महत्वपूर्ण फैक्ट, भारत में अलग-अलग प्रकार के न्यूक्लियर रिएक्टर हैं, मैंने बताया था। तो उसमें से जैसे कि हम स्टार्टिंग फेज में हैं तो ऑब्वियसली हम डायरेक्ट न्यूक्लियर रिएक्टर तो बनाएंगे नहीं, तो हम क्या बनाएंगे, अनुसंधान रिएक्टर, यानी कि जो रिसर्च रिएक्टर था। और भारत का पहला रिसर्च रिएक्टर क्या था, अप्सरा। ये पूछा जा चुका है एग्जाम में, CGPSC में, नोट करिएगा। तो ये याद रखिएगा, ये न्यूक्लियर रिएक्टर का कौन सा पार्ट है, रिसर्च रिएक्टर है, ठीक है। वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने वाला रिएक्टर नहीं था, वो तो 1969 में हम आते हैं। सब, सबसे पहले हम क्या स्टार्ट करते हैं, तारापुर में। अक्टूबर 1969 को तारापुर में हमारा पहला जो है नाभिकीय संयंत्र बनता है, ठीक है, उसे हम पढ़ेंगे अभी। लेकिन यहाँ पे देखिए, भारत का पहला रिसर्च रिएक्टर या न्यूक्लियर रिएक्टर अगर आपको वर्ड पूछा जाए तो क्या लिखना है आपको, अप्सरा टिक करना है। ये कब बना था, 1955 में, 1955 में। अब आप चीज़ों को कनेक्ट कर पा रहे हैं, यहाँ पे दशक, यहाँ पे क्या है सबसे पहले ये 1955 है ना, 1955, ठीक। तो आप चीज़ों को रिलेट कर पा रहे हैं। प्रथम चरण की शुरुआत यहाँ 1950 के दशक में होती है। चूंकि यहाँ पे इसके पूर्व क्या है, आयोग बन चुका था 1948 में, और ये चीज़ें एग्जीक्यूट तब तेज़ी से होंगी जब 1954 में परमाणु ऊर्जा विभाग बनेगा। और ये बनते ही सबसे पहले हमने अप्सरा बनाया अपना research reactor, doctor Homi Jehangir Bhabha ने। ये समझ गए। अब प्रथम चरण में हम क्या प्रयोग कर रहे थे, हमने कहा क्या हेल्प की लिया, यूएसए की हेल्प लिया। और यूएसए की हेल्प लेकर हम क्या करें, पहले कि हम पहला अपना रिएक्टर बनाएंगे, ऐसा हमने प्रयास किया। तो जब हम यहाँ पे प्रयास कर रहे थे, इस दौरान हमको ईंधन के तौर पे क्या प्रयोग करना था, ईंधन के तौर पे हमको प्रयोग करना था यूरेनियम। और आपको मैं बता चुका हूं कि यूरेनियम क्या है, यूरेनियम संयुक्त अवस्था में रहता है, यूरेनियम 235 और यूरेनियम 238 के तौर पे, ठीक है। और यहाँ पे ये क्या है, यूरेनियम 238 क्या है, ये फर्टाइल मटेरियल है, और ये क्या है, ये फिसाइल मटेरियल है। इन दोनों का अर्थ समझिए। यहाँ पे यूरेनियम 248 क्या है, आप देखते हैं कि फर्टाइल मटेरियल का मतलब यहाँ पे इसको तोड़ के हम दूसरा, इसको डायरेक्ट ईंधन के तौर पे प्रयोग नहीं कर सकते, इसको विखंडनीय पदार्थ में बदलेंगे, तभी तो विखंडन होगा ना नाभिकीय विखंडन की क्रिया में, ठीक है। हिंदी में अगर नोट करना चाहें, उत्पादक पदार्थ, ये क्या है, उत्पादक पदार्थ है। वैसे अभी थोरियम भी क्या है, थोरियम की टेक्नोलॉजी जो आज प्रयोग कर रहे हैं, यूरेनियम दो सौ, थोरियम 232, ये भी क्या है, ये और ये क्या है, दे आर द एक्चुअल में द फर्टाइल मटेरियल जो है क्या है, उत्पादक पदार्थ हैं जो सीधा ईंधन के तौर पर प्रयोग नहीं हो सकते। उसको ब्रीडर रिएक्टर में आप घुसाएंगे, फाइनली वो विखंडित होगा और ये विखंडनीय पदार्थ में बदलेगा। जैसे कि थोरियम दो सौ 32 को हम क्या करते हैं, अगर उसका विखंडन करते हैं तो वो क्या बनेगा, यूरेनियम का दूसरा जो, अ, मटेरियल बनेगा, यूरेनियम का दूसरा बन-, बनेगा यूरेनियम 233 बन सकता है, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पे यूरेनियम 238 का विखंडन करेंगे तो क्या बन सकता है, प्लूटोनियम दो सौ उनचालीस बन सकता है, ठीक। ये बातें समझ गए। तो वैसे ये उसमें क्या है, देखो जैसे कि संयुक्त अवस्था में रहता है तो 0.7% ये क्या रहता है, यूरेनियम 235 रहता है। और इसमें क्या है, बाकी जितना देखते हैं 99.3% वो क्या है, आप देखते हैं यूरेनियम 238 रहता है। और हमको पता है कि छो-, सूक्ष्म मात्रा, कम मात्रा भी हमारे लिए काफ़ी वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप सभी ये बातें क्लियर हो गई आपको कि यहाँ पे हम दो बातें समझ रहे हैं कि यहाँ पे हमको क्या है, यूएसए से हमने टेक्नोलॉजी लिया और वो क्या बोला, वो हमको प्रयोग करने के लिए बोलेगा ट्रीटेड यूरेनियम। तो ये इसे क्या कहते हैं, परिष्कृत यूरेनियम। और परिष्कृत यूरेनियम क्या है, देखिए हम देखते हैं कि यूरेनियम 235 और यूरेनियम 238 संयुक्त अवस्था में रहता है, उसमें यूरेनियम की मात्रा, यूरेनियम 235 की मात्रा ओनली 0.7% ही है। तो हम क्या करेंगे, कृत्रिम विधियों का, आर्टिफिशियल मेथड का प्रयोग करेंगे और क्या करेंगे, ये 0.7 की मात्रा को हम क्या करेंगे, बढ़ा के 3% या उससे ज़्यादा कर देंगे और ये यूरेनियम क्या कहलाएगा, परिष्कृत यूरेनियम कहलाएगा। तो यूएसए से हमने टेक्नोलॉजी लिया और हमको क्या प्रयोग करना था, ट्रीटेड यूरेनियम, परिष्कृत यूरेनियम। बट हम इसको प्रयोग नहीं कर सकते थे क्योंकि हमारे पास टेक्नोलॉजी थी नहीं। तो हमारा जो पहला स्टार्टिंग जो फेज था वो फेलियर रहा था, ठीक है। तो ये समझ गए, पूरा चरण फेलियर नहीं रहा, स्टार्टिंग फेज जब यूएसए से हमने हेल्प लिया वो फेलियर रहा था। अब यहाँ पे हम अगला चरण करते हैं। देखो यहाँ पे हम बॉइलिंग वाटर रिएक्टर की ओर चल रहे हैं, उसके बाद जो है प्रेशराइज वाटर रिएक्टर की ओर चल रहे हैं और उसके बाद देखते हैं प्रेशराइज हैवी वाटर रिएक्टर हम क्या कर रहे हैं, अब ये प्रयोग कर रहे हैं। तो अब क्या है, अब जो चरण पहुंचा वो क्या था, प्रेशराइज हैवी वाटर रिएक्टर, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो चरण है B W R, P W R, P H W R, सबका अपना एक सफलता का एक स्टेज है। लेकिन हम देखते हैं कि स्टार्टिंग फेज में हम किसी एक रिएक्टर को फोकस ना करके क्या कर रहे हैं, हम वो टेक्नोलॉजी को आयात कर रहे हैं। तो टेक्नोलॉजी आयात करते हैं तो परिष्कृत यूरेनियम की टेक्नोलॉजी महंगी थी, अमेरिका के साथ हमारे संबंध अच्छे नहीं थे, इसलिए हम स्टार्टिंग फेज में थोड़ा फेलियर रहे। बट पहले ही चरण के उसके बाद की अवस्था में, स्टार्टिंग की असफलता के बाद हम देखते हैं कि हम प्रेशराइज हैवी वाटर रिएक्टर की ओर जब जाते हैं तो आप क्या करते हैं, यहाँ पे यहाँ पे हम प्रयोग करते हैं किसका, इसी संयुक्त यूरेनियम का। यहाँ पे देखते हैं यूरेनियम 235, 238 को हम प्रयोग करने लगते हैं अब, ठीक है, क्योंकि इस दौरान हम देखते हैं हमारे पास जो टेक्नोलॉजी थी वो उन्नत हो चुकी थी, हमने कनाडा से हेल्प लिया था और 1969 में हमने सबसे पहला, आ, जो है अपना तारापुर में पहला न्यूक्लियर रिएक्टर स्थापित कर लिया, ठीक है। अब पी एच डब्ल्यू आर तक हम सीधा आगे बढ़ चुके हैं, समझ गए। यहाँ पे B W R, P W R सब वो जो है डेवलप होता गया और पी एच डब्ल्यू आर जो है प्रेशराइज हैवी वाटर रिएक्टर जो है 1969 में फाइनली कनाडा की मदद से वो स्थापित हुआ। तो ये पहला चरण था। ये सभी बातें आपको क्लियर हो गई। अब यहाँ पे कुछ बातों को और समझिए जो आपके एग्जाम के लिए हो सकता है महत्वपूर्ण हो, तो इसको मैं मिटा रहा हूँ इतना पार्ट को। तो पहला चरण के बाद अब हम चलते हैं दूसरे चरण की ओर। तो दूसरा चरण क्या था? दूसरा चरण में हम किसको फोकस कर रहे थे? हम ब्रीडर रिएक्टर, क्योंकि हम तीन प्रकार के रिएक्टर ऑलरेडी बना चुके थे, ठीक है। तो स्टार्टिंग में हमारा हेल्पिंग कंट्री कौन था? कनाडा था, याद रखिएगा। अब ब्रीडर रिएक्टर हम बनाने की ओर आगे बढ़े। ब्रीडर रिएक्टर की जरूरत क्यों पड़ी और क्या है ब्रीडर रिएक्टर, इसको समझिए। जैसे ब्रीडर वर्ड आता है, ब्रीड, ब्रीड यानी कि उसका जो है बेहतर एक कहना चाहिए रिजल्ट। तो यहाँ पे हमने क्या किया, क्या समझा कि यूरेनियम 238 और थोरियम 232, ये दोनों क्या है भाई, ये दोनों को क्या बताया मैंने, मैंने बताया ये क्या है, उत्पादक पदार्थ है, फर्टाइल मटेरियल है और ये डायरेक्ट ईंधन के तौर पे प्रयोग नहीं किए जा सकते। अब हम क्या किए, ब्रीडर रिएक्टर जो है बनाने का प्रयास किए और ब्रीडर रिएक्टर बनाने के बाद यदि हम इसको ब्रीडर रिएक्टर में हम क्या कर देते हैं, उसको प्रवेश कराते हैं, तो ये यूरेनियम 238 अब किस में बदल जाता है, प्लूटोनियम दो सौ उनचालीस में बदल जाता है और थोरियम जो किस में बदल जाता है, यूरेनियम 233 में बदल जाता है। अब ये दोनों किस में बदल गए, ये बदल गए विखंडनीय पदार्थ या फिसाइल मटेरियल। इसे क्या कहें, फिसाइल मटेरियल या विखंडन वाला पदार्थ। और ये क्या है, ये क्या है, उत्पादक पदार्थ, उत्पादक पदार्थ, ठीक है, या फर्टाइल मटेरियल। तो ये समझ गए कि यहाँ पे ये क्या हुआ, ये with the help of this breeder reactor, तो ब्रीडर रिएक्टर की मदद से ही ऐसा संभव हुआ। और यदि हम ऐसा कर पाए तो अब ये तो ईंधन मिल गया आपको, फ्यूल मिल गया। अब तो आप रिएक्टर को जितना ज़्यादा चलाओ, क्योंकि आपके पास ईंधन है, आप यूरेनियम पे डिपेंड नहीं है क्योंकि आपने ब्रीडर रिएक्टर बना दिया। तो ब्रीडर रिएक्टर अब दो प्रकार के होते हैं, एक जो है थर्मल ब्रीडर रिएक्टर और दूसरा होता है fast breeder reactor. Fast breeder reactor क्या है और थर्मल ब्रीडर रिएक्टर, ये बहुत ही सरल है, इसको देखिए।
यहां पे देखिए दो बातें आपको समझ आ रही होगी। पहले रिएक्शन में, पहले रिएक्शन में क्या करते हैं हम, फास्ट ब्रीडर रिएक्टर को प्रयोग करते हैं, फास्ट ब्रीडर रिएक्टर को प्रयोग करते हैं। तो फास्ट ब्रीडर रिएक्टर क्या है, ऐसा रिएक्टर जिसमें ये फास्ट वर्ड आ रहा है ना, जिसमें न्यूट्रॉन जो है बहुत तेज गति के साथ बमबारी करता हो। तो तेज गति के साथ बमबारी करेगा तो उस केस में क्या होगा, यहाँ पे अभिक्रिया चालू हो जाएगी न्यूक्लियर विखंडन की। तो उसके कारण जो होता है यूरेनियम 238 जो है अब किस में बदल जाता है, प्लूटोनियम दो सौ उनचालीस में बदल जाता है, एवं थोरियम भी बदल सकता है यूरेनियम 233 में। तो इसमें एक महत्वपूर्ण बात क्या समझे, न्यूट्रॉनों की गति को रोकना नहीं है, जितना ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या है बढ़ाना है। तो फास्ट वर्ड आ रहा है तो फास्ट न्यूट्रॉन के अटैक से क्या है ऐसा ब्रीड बनाना, तो फास्ट ब्रीडर रिएक्टर बनाना, फास्ट ब्रीडर रिएक्टर की मदद से यूरेनियम दो सौ उनचालीस बन गया। ये क्लियर हो गया। अब देखते हैं दूसरा, उसके कहते हैं तापीय, तापीय ब्रीडर रिएक्टर। तो तापीय ब्रीडर रिएक्टर में क्या है, आपको न्यूट्रॉनों की गति को क्या करना होता है, स्लो रखना होता है। न्यूट्रॉनों की गति को, यानी कि ऐसे न्यूट्रॉन जो धीमी गति से चल रहे हैं, उन न्यूट्रॉनों की मदद से आप क्या करेंगे, इस प्रकार का रिएक्टर क्या के द्वारा आप क्या करेंगे, फाइनली कन्वर्ट करेंगे थोरियम को यूरेनियम 233 में। बट इसके द्वारा यूरेनियम 238 का इसमें कन्वर्जन प्लूटोनियम 239 में नहीं हो सकता। It is only for this, ये इसी के लिए था, ठीक है, तो इसी के लिए ही था ये, समझ गए। तो दोनों में अंतर, ये फास्ट न्यूट्रॉन स्लो न्यूट्रॉन, ठीक है। अब यहाँ पे एक बातें आपको समझ आ रही होगी कि न्यूट्रॉन की गति स्लो तो स्लो करना पड़ता है ना, क्योंकि वो चेन रिएक्शन है, लगातार होता है, और फास्ट को और ज़्यादा फास्ट करोगे क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा आप, अ, जो है श्रृंखला अभिक्रिया करना चाहोगे, तो डिपेंड करता है कि वो आपको ज़रूरत कैसे है, कितनी ज़रूरत है उन सभी पर। तो ये बातें क्लियर हो गई। तो फास्ट ब्रीडर रिएक्टर और स्लो ब्रीडर रिएक्टर को आप इस तरह समझ सकते हैं, तापीय ब्रीडर रिएक्टर स्लो न्यूट्रॉन और फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में तेज न्यूट्रॉन। ये क्लियर हो गया। तो ये दूसरा, दूसरा चरण में हमने क्या किया, ब्रीडर रिएक्टर को फाइनली बनाया और हमने सबसे पहले, आ, जो है कलपक्कम में अपना अगला जो है न्यूक्लियर रिएक्टर बनाया, ठीक है। ये वर्ष था, अब वर्ष नोट कर लीजिए, अभी मैं उसको नोट भी कराऊंगा। 1971 में है ना, इंदिरा गांधी अनुसंध-, इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र। दूसरा क्या था, तो 1971 में आईजीसीआर का स्थापना हुआ, Indira Gandhi centre for atomic research, Indira Gandhi परमाणु विकास केंद्र। और ये कहाँ था, कलपक्कम में। कलपक्कम कहाँ पे है, कलपक्कम है तमिलनाडु पे, समझ गए। तो तमिलनाडु क्षेत्र क्यों चयन किया गया है, वो बातें क्लियर हुई, क्योंकि ब्रीडर रिएक्टर वहाँ पे होगा जहाँ पे थोरियम ज़्यादा होगा, और थोरियम कहाँ पे होगा, तटीय क्षेत्रों में मिल रहा था, मैंने बताया था। तो ये दू-, दूसरा चरण आप सभी को क्लियर हो गया। दूसरा चरण में हम क्या है, कलपक्कम में क्या करते हैं, फाइनली हम ब्रीडर रिएक्टर जैसी स्थापना हम कर लेते हैं, इस प्रकार के रिएक्टर को यहाँ पे हम डेवलप कर लेते हैं। तो अब देखते हैं कि दूसरा चरण में आपने ब्रीडर रिएक्टर बना लिया, पहला कल्पक्कम में आप क्या है इस प्रकार का आपने नया न्यूक्लियर रिएक्टर भी स्थापित कर लिया, जिसमें कि आप ब्रीडर रिएक्टर के द्वारा इस प्रकार की चीज़ें ईंधन के रूप में विखंडनीय पदार्थ आप बना पा रहे हैं। अब यहाँ पे आप विखंडनीय पदार्थ बना तो लिए हैं, लेकिन आप थोरियम को न्यूक्लियर ईंधन के तौर पे प्रयोग करने की टेक्नोलॉजी आपके पास अभी तक नहीं आई है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। ठीक, अभी सिर्फ हम ब्रीडर रिएक्टर बनाए हैं। इस दौरान क्या है, आपने क्या है ब्रीडर रिएक्टर बना तो लिया, साथ ही साथ हम यहाँ पे और क्या बनाते हैं, हम बनाते हैं एडवांस हैवी वाटर रिएक्टर। तो ये भी आप अपने बना लिए, कब? ये द्वितीय चरण में ही आप बना लिए। तो द्वितीय चरण में क्या बना लिए, एडवांस हैवी वाटर रिएक्टर। और एडवांस हैवी वाटर रिएक्टर में आप क्या प्रयोग कर रहे हैं, आप मिक्स ऑक्साइड एमओएक्स का प्रयोग कर रहे हैं। ये समझ गए? तो एडवांस हैवी वाटर रिएक्टर ये इस प्रकार आप देख रहे हैं। अब यहाँ पे एक बात समझिए कि थर्ड स्टेज में क्या होता है। थर्ड स्टेज में होता क्या है, इन चीज़ों को आप समझने का प्रयास करिए। थर्ड स्टेज में बेसिकली जो है अब हम ऐसी टेक्नोलॉजी का प्रयोग करेंगे जो क्या होगा, थोरियम बेस्ड होगा। थोरियम आधारित क्या है, हम ऐसा रिएक्टर बनाएंगे। और आपको पता है थोरियम डायरेक्ट ईंधन तो है नहीं, वो क्या है, वो एक विखंडनीय पदार्थ नहीं है, वो क्या है, एक उत्पादक पदार्थ है और उसको विखंडनीय पदार्थ में हमको बदलना है। ठीक है, फर्टाइल टू फिसाइल मटेरियल में आपको कन्वर्ट करना है। तो थर्ड स्टेज में हम क्या कर रहे हैं, थोरियम आधारित रिएक्टर बनाने का प्रयास कर रहे हैं, जिसके कारण यदि आप देखते हैं कि वर्ष 2014 में हम उस टेक्नोलॉजी को हासिल कर चुके हैं जो थोरियम बेस्ड होगा। और आने वाले समय में इसलिए हम अपनी ऊर्जा ज़रूरतों को, ऊर्जा के जो लक्ष्य हैं वो काफ़ी बड़े-बड़े रखें, अभी उसको देखेंगे। तो समझ गए, तो 2014 में हम उस, उसको सफलता हासिल कर लिए हैं कि हम थोरियम आधारित इस प्रकार का रिएक्टर बना लेंगे। ये भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ने ये, अ, जो है फाइनल सफलता हासिल की है। इतनी बातें आप सभी को क्लियर हो गई। अब देखिए, अब चलते हैं हम आगे कुछ और महत्वपूर्ण फैक्ट की ओर, और वो महत्वपूर्ण फैक्ट है ये, भारत में जो न्यूक्लियर रिएक्टर बने हैं, तो न्यूक्लियर रिएक्टर बनने के दौरान बहुत सारे ऐसे कंट्रीज थे जो हमको मदद किए। और किस प्रकार भारत में न्यूक्लियर रिएक्टर जो है कहाँ कहाँ स्थापित हैं, ये ऑलरेडी प्लान्ड वाले हैं, जो ऑलरेडी स्थापित हैं, जो अदरवाइज जो अंडर जो है कंस्ट्रक्शन वाले या जो आने वाले समय में बनने वाले हैं वो उनकी लिस्ट अलग है। एग्जाम में पूछा जाता यही। तो यहाँ पे देखिए इन बातों को। सबसे पहले मैंने बताया था कि तारापुर परमाणु विद्युत गृह 1969 में, अब ये समझ पाए आप, पहले चरण में हम बनाए। उस समय जो है सहयोगी राष्ट्र कौन था, अमेरिका था।
और इस दौरान हुआ क्या, स्टार्टिंग में हमने क्या किया, स्टार्टिंग के फेज में हम परिष्कृत यूरेनियम का प्रयोग नहीं कर पा रहे थे, इस कारण स्टार्टिंग फेज में वो क्या फेलियर रहा। बट हमने कनाडा की हेल्प लिया और कनाडा की हेल्प लेने के बाद जो है यहाँ पे फाइनली स्थापित कर दिया। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हम स्टार्टिंग की टेक्नोलॉजी क्या है यूएसए से आयात किए थे, इसलिए यहाँ पे यूएसए सहयोगी राष्ट्र है। बट जो है ये टेक्नोलॉजी जो है स्टार्टिंग में फेल रही थी, फिर हमको कनाडा ने हेल्प किया और कनाडा जो हेल्प करने के बाद फाइनली इसको स्थापित किए, इसलिए यहाँ पे अमेरिका है, कनाडा नहीं है, ये बात को ध्यान रखिएगा। ठीक, दूसरा देखते हैं, अच्छा इसमें पूछा भी ये जाता है कि कौन से कहाँ पे स्थित है, तो ये महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, दूसरा है रावत भाटा परमाणु विद्युत गृह कहाँ पे है, राजस्थान पे। तो ये रा रा वर्ड को याद रखिएगा, है ना, राजस्थान रावत भाटा 1973 में फाइनली हम क्या कर रहे हैं, कनाडा मॉडल पे हम फाइनली फिर से अपना क्या करते हैं, अगला जो है प्लांट लगाते हैं। और आपको बता दूं दोस्तों, चूंकि कनाडा हमारा पहला ऐसा हेल्पिंग कंट्री था जो हमको मदद किया इसको स्थापित करने में, इसलिए भारत में देखते हैं तो सर्वाधिक जो हैं, भारत में सर्वाधिक जितने भी रिएक्टर हैं कनाडा वाले मॉडल पे ज़्यादा हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बात क्लियर हो गई, कनाडा ने हेल्प किया तो 1973, उसके बाद कलपक्कम परमाणु विद्युत गृह तमिलनाडु 1984, 1984 ये बना। ठीक है, उसके बाद देखते हैं कि नरोरा परमाणु विद्युत गृह उत्तर प्रदेश 1991 में बना। ठीक है, और ये क्या था, ये स्वदेशी था, इसके पूर्व कलपक्कम भी स्वदेशी था। ठीक है, काकरापार गुजरात में है, 1992 में स्थापित हुआ, ये स्वदेशी है। और देखते हैं कैगा कर्नाटका है सन 2000, और कुडनकुलम जो है परमाणु जो विद्युत गृह है तमिलनाडु यहाँ पे। ठीक है, अब दो बातों को यहाँ पे समझिए। मैंने इसके पूर्व आपको बताया था आईजीसीआर, और आईजीसीआर का जो स्थापना वर्ष मैंने क्या बताया था 1971 में, तो 1971 में है, ठीक है, वो कलपक्कम में है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे बता रहा हूँ, देखिए तमिलनाडु 1984 लिखा है, ऐसा इसलिए क्योंकि वो हमारी आरंभिक टेक्नोलॉजी थी और फाइनली ये संयंत्र स्थापित हुआ और प्रोडक्शन ये हुआ। समझ रहे हैं, टेक्नोलॉजी आयात करके उसे आ, क्या करना, प्राप्त करना वो अलग चीज़ होती है, और यहाँ पे उसका उत्पादन क्षमता के आधार पर कब हमने पहला उत्पादन लिया। ठीक है, जैसे कि आपको पूछा जाए कि जैसे कि भिलाई स्टील प्लांट वगैरह का एग्जाम्पल आता है, उसका स्थापना वर्ष और उसके उत्पादन में दोनों में अलग अलग वर्ष का डिफरेंस है। ठीक है, तो ही सिमिलर वही चीज़ें हैं। तो ये स्थापना कब हुआ आप देखते हैं कलपक्कम में फाइनली जो देखते हैं 1984 में जब हमने पहला ऐसा प्रोडक्शन हासिल किया। ये बातें क्लियर हो गई। कुडनकुलम जो है वर्ष 2013 में इस प्रकार हमने यहाँ से ये टेक्नोलॉजी जो है यहाँ पे अपना जो है रूस की सहायता से अपना स्थापना करने के बाद हमने प्रोडक्शन हासिल किया।
अब ये प्रोडक्शन जो है आपको साल दर साल ये वेरी करेगा, लेकिन आपको यहाँ पूछा क्या जा सकता है कि भारत में ऐसा कौन सा प्रदेश है जहाँ सर्वाधिक मात्रा में न्यूक्लियर एनर्जी प्रोड्यूस होती है। तो यहाँ पे देखिए दो बातें, तमिलनाडु दो स्थान है, वन एंड टू। तो मोस्ट ऑफ द केसेस में क्या होता है, तमिलनाडु जैसे कि यहाँ पे थाउजेंड मेगावाट है और इधर फिर से देखते हैं क्या क्या चार सौ चालीस मेगावाट है, तो दोनों को मिला देते हैं तो क्या है, ऑब्वियसली इसकी जो मात्रा है या इसका जो है प्रोडक्शन जो है वो ज़्यादा होता है। तो इसलिए जनरली एग्जाम में पूछा जाता है, तो इस लॉजिक को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये बातें सभी को क्लियर हो गई। अब आगे बढ़ते हैं, कुछ ऐसे एलिमेंट का नाम देखेंगे, कुछ ऐसे एलिमेंट का नाम देखेंगे जो क्या है, मेडिसिन के तौर पे प्रयोग की जाती है। देखिए न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी जो है केवल और केवल एनर्जी प्रोडक्शन के लिए नहीं होता, ये तो सब इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन के लिए है। इसके अलावा ये क्या है, मेडिसिन में प्रयोग होता है, एग्रीकल्चर में रे टेक्नोलॉजी प्रयोग की जाती है, उद्योगों में रे टेक्नोलॉजी प्रयोग की जाती है। और स्टार्टिंग में डॉक्टर भाभा ने कहा भी था कि हम अपनी ऊर्जा ज़रूरतों को पूरा करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट करेंगे और रे टेक्नोलॉजी किरण प्रौद्योगिकी को भी क्या है आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि उसमें अल्फा बीटा गामा रेस निकलते हैं, उसकी मदद से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हम कर सकते हैं। तो रे टेक्नोलॉजी का मेडिसिन में भी बहुत प्रयोग है। तो जैसे कि आपको ना एग्जाम में आ चुका है उनका, हम यहाँ पे नाम लिखते हैं कोबाल्ट, कोबाल्ट सिक्सटी, उसके बाद देखते हैं आयोडीन, ठीक है, आयोडीन, और उसके बाद देखते हैं फास्फोरस, ठीक है, फास्फोरस। इन तीनों का, का क्या प्रयोग होता है लिखिए। कोबाल्ट सिक्सटी, कोबाल्ट सिक्सटी का है, इसके अलावा जो है आयोडीन वन थर्टी वन और फास्फोरस थर्टी टू, वन थर्टी वन और ये फास्फोरस थर्टी टू। तो यहाँ पे देखिएगा जो रे टेक्नोलॉजी का प्रयोग हम करते हैं, चूंकि कोबाल्ट सिक्सटी से क्या है गामा रेस निकलती है, और गामा रेस यदि निकलती है यहाँ पे तो इसका एक महत्वपूर्ण उपयोग क्या है, इसका उपयोग किया जाता है कैंसर सेल्स को या कैंसर के ट्रीटमेंट में हम इसे क्या पर प्रयोग कर सकते हैं, इस कोबाल्ट सिक्सटी को प्रयोग करते हैं। तो एग्जाम में आ चुका है कोबाल्ट सिक्सटी का प्रयोग किसमें किया जाता है, तो कैंसर कोशिकाओं को किल करने में, मारने में प्रयोग किया जाता है, यानी कैंसर के उपचार में इसका प्रयोग किया जाता है। उसी प्रकार देखते हैं आयोडीन वन थर्टी वन, तो आयोडीन वन थर्टी वन किसमें प्रयोग किया जाता है, ये किया जाता है जो थायराइड ग्रंथि है, थायराइड ग्रंथि से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होती है, जैसे थायरॉक्सिन हार्मोन की कमी के कारण जो होता है ग्लॉ-, गॉइटर या जो है गलगंड रोग हो जाता है, या थायराइड से लेकर जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो उसके ट्रीटमेंट में आयोडीन वन थर्टी वन प्रयोग किया जाता है। और एक और है फास्फोरस, तो ये क्या है, एक प्रकार का जो है ब्लड कैंसर ही है, पॉलीथीसीमिया कहते हैं, पॉलीथीसीमिया।
इसके यूजेज में, इसके जो है ट्रीटमेंट में क्या है, ये प्रयोग किया जाता है फास्फोरस 32। तो ये एग्जाम में आ चुके हैं, वो तीनों का मैंने यहाँ पे लिस्टेड किया और आपको ये जानकारी दी, ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा कुछ और भी दूसरे ऐसे रेडियो एक्टिव एलिमेंट है जिसका प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे रे टेक्नोलॉजी का मैंने मेडिसिन एप्लीकेशन बताया। इसके अलावा एग्रीकल्चर की कृषि में भी प्रयोग किया जाता है कि बहुत सारे ऐसे प्रकार के एक्सपेरिमेंट करने में ये आपके लिए काफ़ी कारगर हो सकती है। ये बातें आप सभी को क्लियर हो गई। अब चलते हैं कि हम कि भारत में जो हम नई नई चीज़ों को लेकर आए वो कौन सा था, परमाणु हथियार। तो भारत में क्या है, भारत का, भारत का परमाणु हथियार कार्यक्रम, परमाणु हथियार कार्यक्रम। और यहाँ पे ये भी क्या है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। और यहाँ पे दो महत्वपूर्ण नाम। अब आइए देखते हैं कि भारत में जो परमाणु हथियार का जो कार्यक्रम बना और वास्तव में भारत में इसमें आत्मनिर्भरता किस प्रकार हासिल किया। यकीन मानिए ये हमारे लिए एक बहुत ही क्रांतिकारी कदम था, क्योंकि विश्व पटल पर अब भारत क्या है, बहुत तेजी से आगे बढ़ने वाला था। ये समय था पहला हम जब करते हैं पोखरण वन को, तो पोखरण वन का टेस्ट क्या होता है और पोखरण टू का टेस्ट क्या है, इन बातों को समझिए और दोनों के बीच की कड़ी को समझिए। यहाँ पे देखिए, ये समय था पोखरण वन 1974 का समय, ठीक है। 1974 को जो है हम देखते हैं 18 मई 1974 को हम क्या करते हैं, पोखरण वन यानी पोखरण राजस्थान में है, हम वहाँ पोखरण के रेगिस्तान में हम पहला अपना न्यूक्लियर टेस्ट करते हैं। और इस समय जो है हम क्या करते हैं, हम न्यूक्लियर फिजन यानी कि नाभिकीय विखंडन पर आधारित ये टेस्ट करते हैं, ठीक। और इसमें दो महत्वपूर्ण संस्थाएं काम करती हैं, एक है Bhabha atomic research centre plus यहाँ पे देखते हैं DRDO, defence research and development organisation, दोनों के संयुक्त तत्वाधान में इस समय भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के जो निदेशक थे डॉक्टर राजा रमन्ना, और दोस्तों ये नाम बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए, डॉक्टर राजा रमन्ना को भारत में परमाणु बम का जनक कहा जाता है। परमाणु बम का जनक कौन है? डॉक्टर राजा रमन्ना ये थे। और यहाँ पे डीआरडीओ के उस समय जो चेयरमैन थे डॉक्टर बसंती दुलाल नाग चौधरी, इन दोनों के का सहयोग जो है इसमें काफी इंपॉर्टेंट था, ठीक है। तो तीन महत्वपूर्ण फैक्ट इससे रिलेटेड आप नोट करिए जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला, पोखरण वन जो टेस्ट हुआ था 18 मई 1974 को हुआ था और इसे, इस ऑपरेशन को नाम दिया गया था स्माइलिंग बुद्धा।
स्माइलिंग बुद्धा नाम दिया गया था, ये याद रखिएगा, ये पूछा जा चुका है एग्जाम में। तो स्माइलिंग बुद्धा इस ऑपरेशन का नाम था 18 मई 1974 को पोखरण वन टेस्ट के दौरान, जिसमें हम नाभिकीय विखंडन पर आधारित पहला न्यूक्लियर टेस्ट किए। इस समय जो हमारे सहयोगी जो संस्थाएं हमको काम की, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर और डीआरडीओ, जिसमें डॉक्टर राजा रमन्ना जो भारत में परमाणु बम के जनक कहे जाते हैं, उनका योगदान था, और डीआरडीओ के चेयरमैन उस समय थे डॉक्टर बसंती दुलाल नाग चौधरी, उनका भी योगदान था। ये समझ गए। अब यहाँ पे हम जो ईंधन प्रयोग किए थे प्लूटोनियम, तो प्लूटोनियम का हम प्रयोग किए थे किसमें, नाभिकीय विखंडन के क्रिया में, और इस प्रकार हमने पहला न्यूक्लियर टेस्ट किया था। इसके बाद, इसके बाद ऐसा हुआ कि विश्व पटल पे भारत का स्थान अब किस नाम से जाना लग, जाने लगा, भारत एक न्यूक्लियर टेस्ट करने वाला जो है कंट्री कहा जाने लगा। अभी हम बहुत भारी मात्रा में हम ऐसा न्यूक्लियर टेस्ट नहीं किए थे, क्योंकि ये कौन, ये क्या प्रोग्राम था, पीएनई था, पीसफुल न्यूक्लियर एक्सप्लोजन, शांतिपूर्ण जो है न्यूक्लियर एक्सप्लोजन, शांतिपूर्ण परमाणु विस्फोट था ये। अभी हमने न्यूक्लियर बम हासिल नहीं किया है, हमने क्या है ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए ये सब किया। इतनी बातें सभी को क्लियर हो गई। अब दूसरी बात देखिए, जब पोखरण टू आया तो पोखरण टू के दौरान हमने क्या किया, पांच ऐसे विस्फोट किए, और ये विस्फोट का जो हमारा कार्यक्रम था वो अलग-अलग था। ठीक है, इसे समझते हैं। तो पोखरण टू के दौरान जो हमने पांच विस्फोट किया इनको समझते हैं। तो पोखरण टू जो है दो चक्रों में हुआ, दो चक्रों में हुआ, ठीक है। तो दो चक्रों में पहला चक्र क्या था, देखिए पहला चक्र था, हम देखते हैं ग्यारह मई, ग्यारह मई उन्नीस सौ अंठानवे को, और दूसरा है तेरह मई उन्नीस सौ अंठानवे को हम करते हैं। इस समय इस ऑपरेशन को नाम दिया गया था शक्ति 98। शक्ति 98 जो है इस ऑपरेशन को नाम दिया गया था। और दोस्तों यहाँ पे बता दूं, ये दो चक्र का भी बड़ा वैल्यू है। देखिए यहाँ पे हम पहले क्या करते हैं, पहले केस में तीन करते हैं और दूसरे केस में दो करते हैं। ये पांच चक्र में जो, जो पांच जो विस्फोट किए थे दो चक्रों में, पहला चक्र में हम तीन विस्फोट करते हैं, जिसमें पहला क्या था, पहला संलयन पर आधारित था, यानी कि न्यूक्लियर फ्यूजन पर आधारित था। और आपको मैं बता ही चुका हूं कि यदि हम न्यूक्लियर फ्यूजन वाली टेक्नोलॉजी हासिल कर लिए, ऐसे रिएक्टर बनाने लगे कि न्यूक्लियर फ्यूजन पर आधारित है, नाभिकीय संलयन पर आधारित है, तो चूंकि नाभिकीय संलयन में नाभिकीय विखंडन की तुलना में ज़्यादा एनर्जी निकलती है, इसलिए वो भी एक क्रांतिकारी कदम हो सकता है। तो हमने पहला जो टेस्ट किया, छोटा सा विस्फोट था, है ना, तो उसमें हमने संलयन को प्रयोग किया, ये पहला विस्फोट। फिर दूसरा विस्फोट हम क्या करते हैं, हम क्या है विखंडन पर आधारित करते हैं, है ना, और करीब करीब पंद्रह किलो टन का ये करते हैं। पहले में अगर हम टारगेट रखे थे क्या है दो सौ किलो टन का, लेकिन हम करते हैं चालीस किलो टन का।
विखंडन में हम क्या करते हैं, केवल 15 किलो टन का कर रहे हैं, बट ये भी काफ़ी बड़ा था। और विखंडन के तीसरे में हम देखते हैं उसमें क्या है, केवल और केवल 0.2 किलो टन का ही कर रहे हैं। तो एक संलयन और दो विखंडन यहाँ पे कर रहे हैं। इसका प्रयोग क्या है, आप देखते हैं आपके जो है एनर्जी सोर्सेस के लिए था, ये क्या देखते हैं आपके विस्फोट के लिए था, और ये देखते हैं छोटे विस्फोट या छोटी जरूरतों को पूरा करने के लिए छोटा वाला विखंडन का टेस्टिंग था। तो समझ गए। अब दूसरा जो टेस्ट हुआ, ये दोनों भी क्या है, विखंडन पर आधारित था, यानी कि फीजन पर आधारित था। और इसमें भी क्या देखते हैं कि आप थोड़ा छोटे छोटे या मॉडरेट साइज के वाले दो ऐसे विस्फोट करते हैं। तो यहाँ पे ये साइज नहीं पूछेगा, यहाँ पूछा जा सकता है शक्ति 98 क्या है, पहला टेस्ट कब हुआ था, है ना, दूसरा टेस्ट क्या हुआ था, 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे, 13 मई उन्नीस सौ अंठानवे। ये बातें सभी को क्लियर हो गई। अब यहाँ पे एक बात और समझिए कि यहाँ पे जो तीन महत्वपूर्ण साइंटिस्ट जो इन, जिनका इन्वॉल्वमेंट था उनको नाम समझिए, और यहाँ पे इनकी सफलता में किनका सहयोग था। यहाँ पे सफलता में तीन संस्थाओं का सहयोग था। पहला हम देख चुके हैं Bhabha atomic research centre BARC, plus आपने क्या देखा था, डीआरडीओ देखा था, और यहाँ पे एक और नाम जुड़ जाता है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, परमाणु ऊर्जा विभाग। तो यहाँ पे तीन संस्थाएं अब क्या है कार्य कर रही हैं, और यहाँ पे तीन महत्वपूर्ण नाम था, वो क्या था, डॉक्टर कलाम का नाम था पहला, ठीक है। उसके बाद देखते हैं कि डॉक्टर अनिल काकोडकर, डॉक्टर अनिल काकोडकर, ठीक है, अनिल काकोडकर, ये वही अनिल काकोडकर हैं जिनके नेतृत्व में, जिनके नेतृत्व में क्या चल रहा है, प्रौद्योगिकी विजन 2035, टेक्नोलॉजी विजन 2035 इन्हीं के नेतृत्व में चल रहा है, ठीक है। और तीसरा नाम है चिदम्बरम साहब, ठीक। तो ये तीन महत्वपूर्ण साइंटिस्ट और तीन महत्वपूर्ण जो है अलग-अलग प्रकार के क्या हैं आप देखते हैं संस्थाओं के कारण जो है फाइनली हम एक ऐसे कंट्री के तौर पे अब गिने जाने लगे जिनके पास क्या था, भारत में न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, न्यूक्लियर बम था, परमाणु बम वाले देश हम बन गए उन्नीस सौ अंठानवे में फाइनली। और इस समय पूरी दुनिया की निगाहें हम पर टिक गई। फाइनली हम यहाँ पे सफल हुए और पूरी दुनिया में भारत क्या है, एक परमाणु बम वाला राष्ट्र के तौर पे अब जाना जाने लगा। ये क्लियर हो गया। अब यहाँ पे दो बातें और सुनिए। पोखरण वन के दौरान जो प्राइम मिनिस्टर थी, द आयरन लेडी वेमेन, कौन थी, इंदिरा गांधी। और दूसरे में क्या देखते हैं, देखते हैं पोखरण टू के समय कौन थे प्राइम मिनिस्टर, ये कौन थे, अटल बिहारी वाजपेयी साहब। तो यहाँ पे इंदिरा गांधी थी, यहाँ पे अटल बिहारी वाजपेयी साहब थे। तो ये दो बातें आप इससे रिलेटेड नोट करिए। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी प्लूटोनियम हम प्रयोग किए थे। अब यहाँ संलयन में क्या प्रयोग किए थे, संलयन में हमको ड्यूटेरियम प्रयोग करना है, ठीक है, ड्यूटेरियम प्रयोग करना है। तो यहाँ पे क्या है, ऐसे थर्मोन्यूक्लियर डिवाइस की मदद से हम यहाँ पे फ्यूजन किए और बाकी में सब क्या है, प्लूटोनियम प्रयोग किया गया था। इतनी बातें आप सभी को क्लियर हो गई। ये आपके भारत में परमाणु राष्ट्र के तौर पे बनने में पहले हमने देखा कि न्यूक्लियर रिएक्टर का डेवलपमेंट, और इस पे हम देखते हैं कि भारत में परमाणु बम का किस प्रकार डेवलपमेंट हुआ। अब चलते हैं हम भारत में ऊर्जा के क्षेत्र में कहाँ आज वर्तमान 2020 में हम हैं, हमारी ऊर्जा जरूरतें क्या हैं, हमारे ऊर्जा से संबंधित आंकड़े क्या हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आइए इन सभी बातों को समझते हैं। तो यहाँ पे नोट करिए महत्वपूर्ण आंकड़े, महत्वपूर्ण आंकड़े क्या है, किसके आंकड़े, ये वो आंकड़े होंगे जो आपके एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। वैसे देखा जाए तो ये एनर्जी का बहुत बड़ा फोरकास्टिंग है, बहुत बड़ा इसका अनुमान आप लगा सकते हैं, अलग-अलग प्रकार के आंकड़े हैं, लेकिन एग्जाम के लिहाज से पहला लिखिएगा भारत में, भारत में जो है अभी कितने रिएक्टर हैं, भारत में अभी न्यूक्लियर रिएक्टर कितने वर्किंग हैं, ठीक है, न्यूक्लियर रिएक्टर, तो ये नोट कर लीजिए बाईस, बाईस न्यूक्लियर रिएक्टर हैं जो वर्किंग कंडीशन में हैं भारत में। और इनमें से देखते हैं कि जो वर्किंग रिएक्टर में कितना है, पी एच डब्ल्यू आर। तो भारत में क्या है, अट्ठारह ऐसे क्या है प्रेशराइज हैवी वाटर रिएक्टर हैं, और क्या है चार क्या है, ये चार हैं L W R. L W R का मतलब यहां पे समझिए that is light water reactor, light water reactor है। और इन दोनों की जो कुल क्षमता है, ये कौन से रिएक्टर हैं, ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन वाले रिएक्टर हैं, और इनकी कुल क्षमता है six seven eight zero mega electric volt. Mega electric volt जो है आप देखते हैं, मेगा इलेक्ट्रिक वॉट जो है सिक्स सेवन एट जीरो, ये आज हमारी मार्च दो हज़ार बीस में हमारी ये क्षमता है। समझ गए। कुल रिएक्टर कितने हैं, बाईस जो वर्किंग हैं, है ना, अंडर कंस्ट्रक्शन वो सब चीज़ें हम नहीं कंसीडर कर रहे हैं, जो वर्किंग कंडीशन में है pressurise heavy water reactor plus आप देखते हैं कि, अ, लाइट वाटर रिएक्टर, तो यहाँ पे देखते हैं क्या है six seven eight zero mega electric watt जो है इनकी हमारी क्षमता है। ये पहला पॉइंट हो गया करंट का। दूसरा हम देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट है, जो हमारे ऊर्जा के जो फोरकास्ट हैं दो हज़ार बाईस तक हम कितना स्थापित कर लेंगे, चौदह दशमलव छः गीगावाट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट डेटा है। और दो हज़ार बत्तीस तक हम कितना स्थापित कर लेंगे, ये डेटा भी आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये नोट करिए sixty three gigawatt, sixty three gigawatt की हम ये जो है फाइनली हम इतना जो है हासिल कर लेंगे, हमारे ऊर्जा लक्ष्य है। दोस्तों ये सभी डेटा, चाहे ये डेटा की बात करें या ये दोनों डेटा, अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण डेटा है करंट का। और एक थर्ड पॉइंट नोट करिएगा, I T E R, I T E R जो है ये क्या है, बेसिकली एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो संलयन आधारित, संलयन आधारित क्या है, टेक्नोलॉजी डेवलप करने के लिए क्या है, रिएक्टर हम ऐसा बना रहे हैं, संलयन आधारित रिएक्टर बना रहे हैं कहाँ पे, फ्रांस में। और यहाँ पे दोस्तों ऐसे भारत समेत क्या है 35 देशों का एक संयुक्त क्या है मिशन है, क्योंकि संलयन आधारित यदि रिएक्टर हम बना लिए तो दुनिया में जितने भी ऊर्जा जरूरतों को बहुत तेज़ी से हम हासिल कर सकते हैं। तो ये 2005 में भारत इसमें शामिल हुआ ITER में, जिसमें कि आप क्या देखते हैं कि Bharat, China, USA, South Korea, Japan, European Union और रूस जैसे कंट्री इसमें शामिल हैं। तो ये इस प्रकार देखते हैं भारत में न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, जितने भी आप देखते हैं कि ज़्यादा अच्छे वाले जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उन सभी आंकड़ों का हमने यहाँ पे समाहित कर लिया है। इसके अलावा यदि देखते हैं जो परमाणु दुर्घटना हुई है, तो परमाणु दुर्घटना हम मैं पहले बता ही चुका हूँ इसके पूर्व की क्लास में, जिसमें कि आप देखते हैं कि हिरोशिमा नागासाकी के बाद जो 1945 में हुआ था, फिर हम देखते हैं कि थ्री माइल आइलैंड, उसके बाद देखते हैं आपका दैट चेरनोबिल की घटना जो 1986 में हुई थी, और 1979 में आप देखते हैं दैट थ्री माइल आइलैंड हुआ था। उसके बाद देखते हैं कि वर्ष जो है आप 2011 में देखते हैं फुकुशिमा हुआ था। इन सभी दुर्घटनाओं को इससे रिलेट कर लें तो इसके बाद आप नाभिकीय प्रौद्योगिकी से संबंधित सभी प्रकार के प्रश्न को आप सॉल्व करने के लिए कैपेबल हो जाएंगे। ठीक है, आई होप ये सभी बातें आपको क्लियर हुई। इनसे रिलेटेड किसी भी प्रकार का आपको डाउट होता है, आप जो है डाउट कम्युनिटी पे निश्चित तौर पर आप भेजिए। और आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। और टेक्नोलॉजी में आप देखते हैं कि ये न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी कंप्लीट हो चुका है। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्लास में कुछ दूसरी सब्जेक्ट की ओर।